जय माता दी। स्वागत है आपका हमारे चैनल में दोस्तों। आज इस वीडियो में हम बात करने वाली है दोस्तों, एक औरत आपके दुश्मन के साथ मिलकर बड़ा षड्यंत्र रचा रही है। ये औरत आपके आसपास ही रहती है, लेकिन कौन है अभी जानता हूं, वरना बहुत देरी हो जाएगी। आप किसी के संबंधियों में सही है औरत हो सकती है। दोस्तों, ये वीडियो केवल आपके राशि वालों के लिए ही है। जी हां, तो अगर आपको भी अपनी राशि के बारे में जानना है तो आप इस वीडियो बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखें। साथ ही साथ वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव, जय माता लक्ष्मी, जय विष्णुदेव अवश्य लिख दे। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मुझे कमेंट में अक्सर आपकी राशि वालों से यह भर भर के सवाल आता है कि हम बहुत परेशान हैं और हमारी जो परेशानी है वह खत्म नहीं हो रही है। इसीलिए दोस्तों, आज हम बात करने वाली हैं कि आखिर आपकी राशि वाले लोगों की आखिर परेशानी की मुख्य वजह क्या है और आखिरकार कौन है वो औरत जो आपको अपनी मुट्ठी में करके जान से मारना चाहती है। दोस्तों, औरत को कोई समझ नहीं सकता। भारत में स्त्रियों को देवी का दर्जा दिया गया है, लेकिन यह देवी के साथ समाज द्वारा समय समय पर दुर्व्यवहार होता रहता है। प्रकृति ने स्त्री के भीतर कोमलता, सौम्यता और ममता का गुण भरपूर मात्रा में दिया है। दोस्तों, शास्त्रों में ऐसी औरतों के बारे में विशेष जानकारी दी गई है। अपनी पुस्तक चाणक्य नीति में चरित्रहीन महिलाओं के बारे में कई ऐसी बातें बताई हैं जिन पर विचार और उन बातों को अनुसरण करने वाले व्यक्ति के जीवन में कभी भी दुख और धोखा आदि का भाव उत्पन्न नहीं होता। दोस्तों, हमारे आचार्य जी ने अपनी पुस्तक में ऐसी परिस्थितियों के बारे में लिखा है जो आज भी देखने को मिल सकती है। ऐसे ही आचार्य चाणक्य ने स्त्रियों के बारे में कुछ ऐसी बातें बताई हैं जिनको जानकर किसी भी चरित्रहीन स्त्री के प्यार में आप नहीं पड़ेंगे। तो आइए जानते हैं। सभी गुण हर महिलाओं में देखी जाती है, लेकिन कहते हैं ना, हाथों की पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। उसी तरह हर महिला ममता की मूर्ति हो यह जरूरी भी नहीं। हमारा समाज स्त्रियों को परिवार का इज्जत मानता है। महिला को यह जिम्मेदारी भी दिया जाता है कि परिवार इज्जत पर क्षति ना आए। दोस्तों, चरित्रहीनता की वजह से अपने से जुड़े लोगों के जीवन पर गलत प्रभाव डालती है। महिलाएं अपने परिवार की इज्जत को बचाने का काम करती है, अपनी नैतिक और सामाजिक आचरण को पवित्र रखती है। चाणक्य ने बताया है कि स्त्री जाति एक बहुत ही पूजनीय जाति होती है। आचार्य चाणक्य ने अपनी पुस्तक में स्त्री को देवी का दर्जा दिया है, पर कुछ महिलाएं ऐसी होती हैं जो अपने कुचरित्र और चरित्रहीन की वजह से अपने से जुड़े लोगों के जीवन पर गलत प्रभाव डालती हैं। ऐसी महिलाओं को केवल एक पुरुष से प्यार करना नहीं आती।
आपके मन में हमेशा यह सवाल आ रहा होगा कि चरित्रहीन औरत की पहचान कैसे करें, तो नीचे इसकी पूरी जानकारी दी गई है जो आपको मदद कर सकता है। चरित्रहीन औरत की पहचान कुछ महिला ऐसी भी होती है जिनके आचरण कुल खानदान के विनाश के कारण बनते हैं। वहीं स्त्रियों को सामाजिक भाषा में अशुभ या कुलक्षणी कहा जाता है। ऐसी महिलाओं की पहचान करना तब तक संभव नहीं है जब तक जब तक उन्हें अच्छी तरह से जान ना लिया जाए। दोस्तों, आचार व्यवहार को देखकर पता लगाया जा सकता। चाणक्य के अनुसार इस प्रकार की महिलाओं से दूर रहें, लेकिन भारत के प्रसिद्ध ग्रंथ चाणक्य नीति के अनुसार ऐसे कई तरीके हैं जिससे महिलाओं की चेहरे, आचार, व्यवहार को देखकर उसका स्वभाव का पता लगाया जा सकता है। महिलाओं के चेहरे और उसके शरीर पर ऐसे कुछ लक्षण होते हैं जो उसे एक तरफ से लक्ष्मी का दर्जा मिलता है तो दूसरी तरफ ऐसे लक्षणों से उसको अशुभ मानी जाती है। ये महिलाएं दिल और जुबान का तालमेल नहीं बना पाती। इनके मन में कुछ और चल रहा होता है और इनकी जुबान पर कुछ और चल रहा होता है। चरित्रहीन महिलाओं को एक से अधिक पुरुषों से संबंध बनाने में शर्म नहीं आती। ऐसी महिलाओं के बहुत सारे पुरुष मित्र होते हैं और ये शातिर तरीके से सभी को अपने प्रेम जाल में फंसा कर रखती है। इन महिलाओं के दिल में कोई और इंसान होता है और संबंध ये किसी और पुरुष के साथ बना रही होती है। ऐसी महिलाएं प्यार किसी और से इजहार करती हैं और प्यार करती किसी और पुरुष से करती है। ऐसी महिलाओं को अक्सर लोगों को लुभाते देखा जा सकता है। ऐसी महिलाएं पूरी कोशिश करती हैं कि लोग उसे देखें, इसके लिए वो किसी भी हद तक जा सकती हैं। चरित्रहीन महिलाएं किसी एक पुरुष की नहीं होती हैं। उनका प्रेमी, उनका साथी उनकी जरूरत के हिसाब से बदलता रहता है। चाणक्य नीति के अनुसार चरित्रहीन औरत की पहचान के संकेत। चाणक्य नीति के अनुसार जो महिला जिसकी पैर की कनिष्ठा अंगुली क्या उसके साथ वाली उंगली धरती को स्पर्श ना करती हो और अंगूठी की साथ वाली उंगली अंगूठे से बहुत ज्यादा लंबी हो, ऐसी स्त्रियां हालात और परिस्थिति के अनुसार अपना चरित्र बदल लेती है। ऐसी ऐसी महिलाएं सौभाग्य में बहुत क्रोधी होती है। उन पर नियंत्रण कर पाना बहुत कठिन होता है। इनकी चरित्र पर कभी भी विश्वास नहीं किया जा सकता। जिस महिला की पैर पिछला भाग अत्यधिक मोटा होता है, ऐसी महिलाएं घर के लिए अशुभ माना जाता है। इसके उल्टा अगर पैर की पिछले भाग बहुत ज्यादा पतला या सूखा हो, ऐसी महिलाएं अपने जीवन में विभिन्न प्रकार के पीड़ा का सामना करती है। महिला के पेट अगर घड़ी की तरह होता है तो वह महिला पूरे जीवन में ताउम्र गरीबी और दरिद्रता से गुजरती है। महिलाओं के पेट अधिक लंबा या गद्देदार होती है, यह सब खराब किस्मत की निशानी होती है। ललाट या माथा अधिक लंबा होता है, ऐसी महिलाओं अपनी देवर के लिए अशुभ होती है। जिन महिलाओं की पेट लंबा होता है अपने ससुर के लिए और जिनका कमर के नीचे का हिस्सा भारी होता है अपने पति के लिए अशुभ मानी जाती है। ये मानी जाती है पति के लिए अशुभ।
जिन महिलाओं की होठों के ऊपर भाग में अधिक बाल होता है, कद बहुत लंबा होता है, ऐसी स्त्रियां अपने पति के लिए अशुभ मानी जाती है। जिन महिलाओं के कानों में अधिक मात्रा में बाल होती है, उनका आकार एक सा नहीं होता, ऐसी स्त्रियां घर में दुख वजह बनती है। मोटे लंबे और चौड़े दांत जो बाहर निकलते प्रतीत होते हैं, ऐसी स्त्री के जीवन में हमेशा दुखों के बादल छाए रहते हैं। जिन महिलाओं के मसूड़े काली होती है, यह भी दुर्भाग्य की निशानी है। दोस्तों, स्त्री के हथेली पर ऐसा कोई चिन्ह हो जो किसी मांसाहारी पक्षी या पशु जैसे कौवा, उल्लू, सांप, भेड़िया इनकी तरह दिखता हो, ऐसी महिलाएं दूसरों के दुखों का कारण बनती है। जिन स्त्रियों की हाथों की नसों की उबर हथेली के आकार में अंतर या हथेली छपटी हो, तो ऐसी महिलाएं आजीवन सुख और धन से विहीन रह जाते हैं। जिस महिला की आंखें पीली और डरावना हो, महिला के स्वभाव अच्छा नहीं होता है। जिन महिलाओं की आंखें चंचल और स्लेटी रंग की होती है, वो बहुत ही उत्तम मानी जाती है। दोस्तों, चाणक्य नीति में यह भी बताया गया है, जिन महिलाओं की गर्दन छोटी होती है तो ऐसी महिला किसी भी निष्पत्ति के लिए दूसरों पर निर्भर रहती है। गर्दन की लंबाई चार उंगलियों से ज्यादा होती है, वह महिला अपना ही वंश के विनाश के कारण बनती है। तो दोस्तों, ऐसी महिलाओं से सावधान रहना बहुत जरूरी है। दोस्तों, अब बात करते हैं आपके महाराशिफल के बारे में। दोस्तों, ऐसा क्यों है कि सभी बारह राशियों में सिर्फ आपकी एक ऐसी राशि है जिसे बहुत दुखों का सामना करना पड़ता है? आपकी कदर आखिर क्यों नहीं होती और आखिर कब होगी? इस वीडियो में हम इन सभी प्रश्नों का उत्तर आपको देंगे। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आपकी राशि वालों के जीवन में जो परेशानी है वह उसकी मुख्य वजह आखिर क्या है और साथ ही साथ ऐसी कौन से लोग हैं जिनकी वजह से आपको परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। आखिर परेशानियां आपकी राशि वालों का पीछा क्यों नहीं छोड़ रही? ऐसी क्या वजह है? ऐसे कौन से लोग हैं जिनकी वजह से आपकी राशि के लोगों के जीवन में परेशानियां हर दिन हर पल आपको आती रहती है? इस वीडियो में हम आपके जीवन की वह जानकारी देने वाले हैं जिससे आप सभी का पूरा जीवन बदल जाएगा। जी हां दोस्तों, हम आप सभी को बता दें कि हर एक इंसान का एक जीवन साथी आवश्यक होता है और वह उनके साथ जन्मों का साथी होता है जो भगवान बनाते हैं। क्या आपको पता है कि आपकी पिछले जन्म का साथ ही इस जन्म में भी आपके साथ है, बस आप पहचान नहीं पाए हैं। और आज के इस वीडियो में हम आपको उन्हीं के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, आपको बता दें, इंसान आपकी पिछले जन्म का साथी है, यह आपके आसपास ही है, आप इसे अच्छी तरह से जानते भी हैं, लेकिन आपने अब तक इसे अपने पिछले जन्म के रिश्ते को पहचान नहीं पाए हैं या कहीं कि आपने इसे अब तक पहचान नहीं पाए हैं। जी हां दोस्तों, ऐसी बातों को स्वयं भगवान भी नहीं रोक सकता है।
तो दोस्तों, आप सभी से हाथ जोड़कर निवेदन है, आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक अकेले में देखिएगा। प्रिय दर्शकों, जोड़कर विनती करता हूं कि अगर आप अपनी जिंदगी की सलामती चाहते हैं तो 10-15 मिनट निकालिए है और बिल्कुल शांत बैठकर आज की इस वीडियो को अच्छे से देखिए और सुन लीजिए, वरना आने वाले या 7 दिन आपको पूरी जिंदगी बहुत सताएंगे। जी हां दोस्तों, आज किसी महत्वपूर्ण और खास वीडियो में बागेश्वर धाम का पर्चा आ चुका है, तुम्हारा नाम का प्रचार चुका है। अगर यह भविष्यवाणी गलत निकला तो पूरे 50 लाख का इनाम दूंगा। जी हां दोस्तों, आप सभी को यह बात बताना चाहेंगे, अगले 24 घंटे के अंदर यह बड़ी खुशखबरी आपका इंतजार कर रहा है। एक खुशखबरी इतना बड़ा है कि सुनते ही घर और परिवार खुशी से नाचे लगेंगे। जी हां दोस्तों, आपकी आंखों में खुशी की आंसू आ जाएंगे। 7 जन्मों की सबसे बड़ी खुशखबरी अब आप सभी की जिंदगी में आने वाला है। इससे आप सभी का जीवन एक झटके में सुधार न जाए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि शनिदेव आपके ऊपर तिरछी निगाहें लगाकर बैठे हुए हैं और आखिरकार वह कौन है, आपका सच्चा जीवन साथी, जिसकी मदद से आप लोग एक नए जीवन की तरफ बढ़ पाएंगे और एक नई तरक्की आप सभी को मिल पाएगी। तो आज की इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले निवेदन है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हर प्रकार की जानकारी आप सभी को समय-समय पर प्राप्त हो सके। और उसके साथ ही साथ कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव, जय शिव शंकर अवश्य लिखिएगा ताकि शनिदेव की कृपा दृष्टि आप पर और आपके परिवार पर सदैव बनी रहे। तो दोस्तों, अब बात करते हैं कि आखिरकार वह कौन से कारण है जिनकी वजह से आपको हर बार दुख, कष्ट और तकलीफें सहन करनी पड़ती है। दोस्तों, यहां पर मैं आपको एक बात कहना चाहूंगा कि यह बात सच है कि एक व्यक्ति के जीवन में किसी महिला का साथ होने से वह व्यक्ति ऊंचाइयों को छूता है और एक सफल इंसान बनता है। लेकिन दोस्तों, यह भी बात सच है कि एक महिला ही किसी व्यक्ति के जीवन में दुखों का कारण भी बन जाती है। हमेशा एक गलत महिला की वजह से व्यक्ति जीवन में बर्बादी, दुख और असफलता को झेलता है। तो ऐसी कौन सी महिलाएं हैं जिससे आपकी राशि के लोगों को दूरी बनानी है, यह हम आपको आज इस वीडियो में बताएंगे। तो आपसे अनुरोध करेंगे कि वीडियो को आप पूरा लास्ट तक, अंत तक जरूर देखें। शुरू करते हैं दोस्तों। आप लोगों ने कभी भी किसी का बुरा नहीं चाहा। आप लोग दिल की बहुत साफ होती है। दोस्तों, आप लोग कभी भी किसी का बुरा सोच भी नहीं सकती, करने की तो दूर की बात है। दोस्तों, आपने हमेशा से दूसरों की खुशी के बारे में सोचा है। आप लोग ऐसे हैं कि आप लोग पहले दूसरों का सोचते हो और अपनी खुशी को त्याग देते हो। और दोस्तों, आपका यही व्यवहार आपको दूसरों की ओर आकर्षित भी कर लेता है।
एक बात आपने और देखी गई है कि जब भी आप दुखी हैं, उदास होती हो, मायूस होते हो, तो आप जल्दी किसी से अपने दुख का कारण नहीं बताती और उसे दुख को आप अंदर ही अंदर आप रहती हो। और कई बार ऐसा होता है कि आपके अपने लोग ही आपको कई बार दुख पहुंचती हैं, यानी कि आपकी जो करीबी लोग हैं वही आपके जीवन में अधिक कष्ट पहुंचते हैं। और दोस्तों, ऐसा भी देखा गया है कि कई बार यह आपका करीबी किसी महिला के रूप में होता है। दोस्तों, आप लोगों ने अब बहुत कुछ सह लिया है, बहुत कुछ आपने अपनी जिंदगी में, जीवन में झेल लिया है। और दोस्तों, सहन करने की भी कोई हद होती है, कोई सीमा होती है। आप बताएं मुझे नीचे कमेंट में, क्या मैं गलत बोल रहा हूं? यदि आप भी अपने जीवन में यह सब कुछ सह रही है तो हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। आपके सभी कमेंट को पढ़ते हैं। दोस्तों, यहां मैं आपको बता दूं कि अब से जो व्यक्ति आपके साथ तमीज से बात ना करें, आपको इज्जत जो लोग नहीं देते, या फिर वे लोग जो आपको मान सम्मान नहीं देते, आपको ऐसी लोगों से कुछ नहीं करना, सिर्फ इसे आपको दूरी बना लेनी है। अगर हो सके तो इसे अपना रिश्ता भी आप आपको तोड़ देना है। जी हां दोस्तों। दोस्तों, अगर हम बात करें महिलाओं की, तू बता दे कि ज्योतिष शास्त्र और चाणक्य नीति के अनुसार खासकर ऐसी महिलाओं से आपको दूरी बनानी है जो हमेशा से कंप्लेंट करती रहे, शिकायती करती रहे, भले ही आपसे उन्हें सब कुछ मिल रहा हो, आप उन्हें जितना आप समर्थ हैं आप उन्हें दे रही हो, लेकिन फिर भी वह आपकी सबसे बुराइयां करती रही। दोस्तों, वह आपकी और आपके घर वालों की दुनिया से बुराइयां करती रही। ऐसी औरतों से आपको दूरी बनानी चाहिए। दोस्तों, इसी के साथ ऐसी महिलाएं या औरतें जो कि हमेशा आप पर एहसान जताती रही, जो हमेशा आपसे कहीं कि मैं तुम्हारे लिए यह किया, मैंने तुम्हारे लिए वह किया, तुम पर मैंने यह एहसान किया, तुम मेरे सामने कुछ भी नहीं हो, तुम आज जो कुछ भी हो वह मेरी वजह से हो, तुमने मेरे लिए आज तक कुछ भी नहीं किया। ऐसी औरतों से, ऐसी महिलाओं से भी दोस्तों आपको दूरी बनाने चाहिए, क्योंकि दोस्तों ऐसी महिलाओं के साथ, ऐसी औरतों के साथ आप कभी भी अपने जीवन में खुश नहीं रह सकते हैं, पर आप पर एहसान जताकर आपको शर्मिंदा करेंगे। ऐसी औरतों से आप जितना हो सके दूर रहे। दोस्तों, अगली किस्म की जो औरतें हैं जिससे आपको दूरी बनानी है, वह दोस्तों है जो हमेशा अपने पास्ट को याद करके अपने प्रेजेंट को पूछता है। जी हां दोस्तों, यानी कि जो हरदम यह कहती है कि पहले मैं लाख गुना बेहतर थी और अब आपकी साथ रहकर मैं बर्बाद हो चुकी हूं। दोस्तों, वह ऐसी औरतें हमेशा यह कहेंगे कि मैं अपने कि मैं अपने मायके में ज्यादा खुश रहती हूं और तुम्हारे साथ, यानी कि आपके साथ खुशी और सुख वाला जीवन नहीं बिता पा रही हूं। यह बार बार जो भी औरत आपसे कहीं और हर वक्त जो आपको ऐसी बातों से तने दे।
इसे भी आपको दूरी बनानी चाहिए। दोस्तों, अगली किस्म की जो महिलाएं हैं और औरतें हैं जिनसे आपको दूरी बनानी चाहिए, वह है दोस्तों की जो हमेशा आपकी तुलना किसी दूसरी मर्द से, किसी दूसरे आदमी से हरदम करती रही। ऐसी औरतें ऐसी औरतें आपकी खूबियों को अगर ध्यान ना दें, यानी कि ऐसी औरतें जो आपकी अच्छाइयां, आपकी खूबियों को ध्यान ना दे और दूसरी मर्दों की अच्छाइयों को, दूसरे मर्दों के पैसों को आपकी तुलना में लाएं और हरदम आपको यह गिन कि आप उनसे नीचे हैं, यानी कि जो औरत आपको अपनी कमियां याद दिलाए और हमेशा आपको अपनी कमियां गिनती हुई तनी मेरी और दूसरी मर्दों की अच्छाइयां आपके सामने लाएं, ऐसी औरतों से भी आप दूरी बनाकर चलें। तो अगली किस्म की औरतें जिनसे आपको दूरी बनाकर चली है दोस्तों, यह वह है जो हमेशा फरमाइशी करती रहती है, जो कि नेचर में बहुत लालची हो और जो दूसरों को देखकर आपसे चीजों की फरमाइश करती रही, भले ही उन्हें उन चीजों की जरूरत ना हो, लेकिन किसी और की देखा देखी की वजह से वह आपके पैसे खर्च करती रही और पैसों की अहमियत को जो ना समझे, ऐसी लड़कियों से भी आपको दूरी बनाकर चलनी चाहिए। ऐसी लड़कियों से भी आपको दूरी बनाकर चलनी चाहिए। दोस्तों, ऐसी महिलाएं आपको कंगाल भी कर सकती है और ऐसी औरतों के साथ आप कभी भी कामयाबी हासिल नहीं कर सकती, कभी भी सफल अपनी जिंदगी में आप नहीं हो सकती। दोस्तों, अगली किस्म की जो औरतें हैं जिनसे आपको दूरी बनाकर चली है, वह है दोस्तों ऐसी महिलाएं जो अपने आगे किसी का भी ख्याल नहीं रखती और इनको अपनी सुंदरता के आगे कुछ भी नहीं दिखता, यानी कि इन्हें, यानी कि यह लोग पूरा दिन सिर्फ और सिर्फ अपने आप को ही सजनी संवारने में लगा देती है। ना ही इन्हें आपकी कोई परवाह है, नहीं आपके परिवार की और नहीं आपकी घर की। इन्हें सिर्फ और सिर्फ अपने आप से मतलब होता है। ऐसी औरतों से भी आपको अपने जीवन में दूरी बनाकर रखनी है। यदि कोई व्यक्ति ऐसी औरतों के साथ रहता है, वह अपने जीवन में कभी भी खुश नहीं रह पाएगा। ऐसी औरतें केवल अपने आप में मगन रहती है और दुनिया में अपनी अलावा और कोई भी इन्हें नहीं दिखता। दोस्तों, अगली किस्म की महिलाएं और औरत जिससे आपको दूरी बनानी है, वह है जो जुबान की बहुत तेज होती है, जो आपको हर वक्त तान दी और जो आपसे हर वक्त लड़ाई झगड़ा करी और जो आपसे जो आपको रिस्पेक्ट ना दे, मान सम्मान ना दे, जो सिर्फ और सिर्फ आपकी कमियां बिना ही और जो सबसे गाली गलौज में बात करें, जो अपनी सी बड़ों से गाली गलौज में बात करें, ऐसी औरतों से भी आपको दूरी बनाकर रखनी है और यही आपके लिए दोस्तों सबसे अच्छा रहेगा। दोस्तों, जब तक आप ऐसी लोगों से रिश्ता रखेंगे तब तक आप जिंदगी में आगे नहीं बढ़ पाएंगे और आप हमेशा इन्हीं में उलझी रहेंगे। और दोस्तों, आप मुझे कमेंट करके यह बताएं कि क्या इनके साथ कोई भी रिश्ता रखना आपको क्या कोई लाभ पहुंचाएगा? जी नहीं दोस्तों, आपको इसे कोई भी लाभ नहीं पहुंचेगा, बल्कि आपको इन लोगों के साथ रिश्ता है रखकर हानि ही होगी, क्योंकि दोस्तों यह लोग ऐसे लोग हैं जो आपकी सफलता नहीं चाहती, बल्कि यह लोग ऐसा चाहते हैं कि आपका काम बिगड़ जाए और आपको दुख पहुंची।
दोस्तों, एक बात मैं आपको और बता दूं कि थोड़ी बहुत कहां सनी तू हर रिश्ते में चलती रहती है, यह हर परिवार का हिस्सा होता है। लेकिन आज हम उन लोगों की बात कर रही हैं आपसे जो आपकी काम में बाधा डालते हैं। ये लोग वह है जो जानते हैं उनकी बातें आपको परेशान कर रही है, लेकिन फिर भी यह लोग बार बार आपको उन्हीं बातों से परेशान करती है, आपको गुस्सा दिलाती है। ये लोग ऐसे होते हैं जो आपके प्रतिहीन भावना रखती है। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि आज की जानकारी आपको पसंद आई होगी और इन अगले 48 घंटे में आप थोड़े इस महिला से बचकर रहेंगे। तो दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। हमारे चैनल को पक्के से सब्सक्राइब करके कमेंट बॉक्स में जय शनिदेव लिखे अंत तक जुड़े रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।